आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि if a plus two b plus three c vector को क्रॉस किया जाता है b plus two c plus three a vector के साथ और इन दोनों का डॉट किया जाता है c plus two a plus three b vector के साथ, तो इसका वैल्यू आता है 54 के इक्वल। ठीक है, ए बी सी हमारे तीन non coplanar vector हैं, तो हमें बोला डिटर्मिनेंट ऑफ दिस क्या होगा ये बताओ। ठीक है, तो देखो ये जो डिटर्मिनेंट लिखा हुआ है ये बेसिकली है क्या, तो ये हमारा स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है, that is A B C का होल स्क्वायर बॉक्स का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, यानी कि वेक्टर ए, वेक्टर बी और वेक्टर सी का बॉक्स का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये हमारा स्टैंडर्ड रिजल्ट होता है, ये हमें मालूम है। अब देखो हमें चाहिए इसी की वैल्यू, यानी कि ये वैल्यू हमसे पूछा गया, जबकि हमें ये वैल्यू दे रखा है। ठीक है, यहाँ पे देखो ये, ठीक है, तो ये दे रखा है, तो यहाँ से अपन देखें तो हमें दे क्या रखा है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, तो यहाँ पे दे रखा है ए, तो ये हमें दे रखा है this value is equal to 54। तो यहाँ से अपन देखें तो ए के साथ सबसे पहले इसका क्रॉस करो, इस ब्रैकेट टोटल ब्रैकेट का क्या हो जाएगा हमारा, तो यहाँ से हमें मिलेगा ए क्रॉस बी। ठीक है, फिर क्या हो जाएगा plus two times A cross C लिखा हुआ है ये, ओके, फिर देखो प्लस, फिर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से, तो three times A cross A, okay. अब देखो टू बी के साथ इस टोटल ब्रैकेट का क्रॉस करते हैं तो क्या हो जाएगा two times B cross B, ठीक है, प्लस फिर क्या हो जाएगा हमारा, तो टू और two four times B cross C, okay, फिर क्या मिलेगा हमें प्लस, ठीक है, six times B cross A, ये मिला। अब देखो फिर अपन क्या करते हैं, थ्री सी से अपन इस टोटल ब्रैकेट को क्रॉस करते हैं, तो three times C cross B, ठीक है, प्लस फिर क्या हो जाएगा six times C cross C, फिर क्या हो जाएगा हमारा plus nine times C cross A, ठीक है, तो ये वैल्यू मिली। अब इस टोटल का डॉट किसके साथ किया गया है, तो इस टोटल को डॉट इसके साथ किया गया है, यानी कि यहाँ पे अपन लिखते हैं तो C plus two A plus three b के साथ, ठीक है, प्लस थ्री बी के साथ, और इसकी वैल्यू क्या दे रखी है हमें, तो इसकी वैल्यू है हमारी 54 के इक्वल। ठीक है, अब देखो जो ए क्रॉस ए है, सेम वेक्टर का क्रॉस तो जीरो होता है, ये हमें मालूम है, तो ये भी जीरो, ठीक है, और ये हमारा देखो ये सी क्रॉस सी भी जीरो हो गया। ठीक है, अब देखो अपन जानते हैं कि ए क्रॉस बी को अगर मैं बी क्रॉस ए लिखना चाहूँ तो माइनस से मल्टीप्लाई होगा, लेकिन अपन क्या करते हैं ए क्रॉस बी को एज इट इज रखते हैं अभी, तो ए क्रॉस बी, ठीक है, ये हमारा ए क्रॉस सी है, तो ये हमारा two times A cross C, फिर ये हमारा क्या है four times plus four times B cross C लिखा हुआ है, ओके, फिर देखो आगे हमारा क्या है, तो यहाँ पे है प्लस, ठीक है, तो अभी देखो ये बी क्रॉस ए है, इसको ए क्रॉस बी बनाऊंगा तो माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो minus six times A cross B बन गया ये। देखो ये सी क्रॉस बी है, इसको बी क्रॉस सी लाने के लिए माइनस हो जाएगा बाहर, तो माइनस क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे three times B cross C, okay. अब देखो ये हमारा सी क्रॉस ए है, तो इसको फिर से माइनस बनाते हैं, क्या हो जाएगा माइनस, ठीक है, minus nine times A cross C, ये हो जाएगा, ओके। अब इसका डॉट किसके साथ किया गया है, तो इसका डॉट फिर से कर दो, C plus two A plus three B के साथ, ठीक है? तो क्या हमारा डॉट है यहाँ पे? डॉट करते हो तो वो है हमारा सी प्लस ठीक है? C plus two A plus three B plus two A plus three B okay इसके साथ डॉट किया गया है और ये वैल्यू हमारी किसकी है? 54 के इक्वल ठीक है? अब देखो ए क्रॉस बी यहाँ है और minus six A cross B तो टोटल क्या आ जाएगा यहाँ से? तो minus five A cross B ठीक है? अब टू ए यहाँ पे देखो फोर बी क्रॉस सी है और यहाँ पे minus three B cross C है, क्या हो जाएगा? Plus B cross C two A cross C यहाँ पे है और यहाँ पे हमारा क्या है? Minus nine A cross C क्या हो जाएगा? माइनस सेवन ठीक है? तो minus seven A cross C और इसका डॉट किया गया है C plus two A vector plus three B vector के साथ और ये वैल्यू हमारी 54 के इक्वल ठीक है? तो ये हमें पता है। अब देखो यहाँ से, अब यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं? देखो ये हमारा हो जाएगा minus five A cross B और इसका डॉट करते हैं अपन सी के साथ तो इस टोटल का अपन सबसे पहले सी के साथ डॉट कर रहे हैं, ठीक है? तो सी के साथ डॉट करो तो ये क्या हो जाएगा? डॉट सी वेक्टर, ठीक है? अब क्या हो जाएगा? प्लस, देखो बी क्रॉस सी और डॉट सी करेंगे तो उस समय देखो ये हमारा क्या हो जाएगा? ये सी जो बी क्रॉस सी है, ठीक है, बी क्रॉस सी और अपन क्या कर रहे हैं, ये ये एक वेक्टर आएगा जो सी के परपेंडिकुलर होगा और उसका डॉट कर रहे हैं सी वेक्टर के साथ, तो सी वेक्टर के परपेंडिकुलर जो होगा और उन दोनों का डॉट करेंगे तो दो परपेंडिकुलर वेक्टर का डॉट हमारा ज़ीरो होता है, तो ये आ गया ज़ीरो, ठीक है। अब देखो ये हमारा फिर ए क्रॉस सी, फिर सी से डॉट करेंगे तो वो भी हमारा बन जाएगा ज़ीरो, ठीक है। तो अब देखो ये टू ए वेक्टर है, टू ए वेक्टर के साथ इसको डॉट करूँगा तो ये हमारा पे ए है, ठीक है। अब टू ए वेक्टर के साथ इस टोटल का अपन यहाँ पे डॉट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो ये टू ए वेक्टर है, अब ये ए क्रॉस बी एक वेक्टर होगा जो ए के परपेंडिकुलर होगा, अब ए के परपेंडिकुलर से अपन डॉट कर रहे हैं ए का ही, तो हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। फिर सिमिलरली यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा प्लस टू टाइम्स, ठीक है, B cross C dot A, ठीक है, ये आ गया। अब फिर टू ए वेक्टर का अपन इसके साथ डॉट करेंगे तो ए क्रॉस सी, तो ये टू ए वेक्टर है, फिर से ज़ीरो आ जाएगा। थ्री बी का पूरे के साथ डॉट करो तो यहाँ पे ए क्रॉस बी है तो बी के एक परपेंडिकुलर वेक्टर है जो हमारा बी से ही डॉट हो रहा है, फिर से आ गया ज़ीरो। फिर देखो यहाँ बी क्रॉस सी यानी कि बी के एक परपेंडिकुलर वेक्टर जो फिर से बी से डॉट होगा तो हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है, तो ये भी ज़ीरो। अब हमारा क्या आ गया यहाँ से, तो ये लास्ट वाला जो ए क्रॉस सी है उसका थ्री बी से अपन डॉट कर रहे हैं, ठीक है, क्या हो जाएगा minus twenty one A cross C और डॉट बी, ठीक है। अब देखो ये हमारा टोटल डॉट हो गया और this value is equal to fifty four दे रखा। अब ये हमारा क्या है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, ठीक है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ minus five times box of A B C, ठीक है। अब ये हमारा क्या हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा प्लस टू टाइम्स, ठीक है, ये हमारा box of B C A लिखा हुआ है और ये हमारा क्या है माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है, box of A C B vector, ठीक है, और इसकी वैल्यू हमें 54 के इक्वल दे रखी है। अब देखो ये हमारा क्या होता है, एक, एक तरह से ये डिटर्मिनेंट होता है बॉक्स, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, इसके रो को अपन चेंज करेंगे, ठीक है, तो बी सी ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो ये हमारा लिखा हुआ है minus five times Box of A vector B vector C vector और इसको मैं क्या कर दूंगा, सबसे पहले ए को बी के साथ चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, और फिर अपन क्या करेंगे, तो उस समय माइनस से मल्टीप्लाई होगा, यानी कि इसको इसको इंटरचेंज करेंगे तो उस समय माइनस से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, क्योंकि ये हमारा डिटर्मिनेंट है, दो रो को अपन इंटरचेंज कर रहे हैं। फिर ए हमारा यहाँ पे जो आएगा उसको क्या करेंगे, यानी कि ए ए तो यहीं पे रहेगा, ठीक है, अब जो बी हमारा लास्ट में आया है उसको अपन सी से इंटरचेंज करेंगे, यानी कि अपन दो बार रो को इंटरचेंज कर रहे हैं, तो माइनस और माइनस प्लस ही रहेगा, तो प्लस टू टाइम्स क्या बन जाएगा ये vector of A B C, ठीक है। अब देखो ये हमारा क्या बन जाएगा, तो ये जो हमारा ए सी बी है इसको ए बी सी लाने के लिए मैं क्या करूंगा, इन दोनों को इंटरचेंज कर दूंगा, ठीक है। तो ये दो रो को इंटरचेंज करेंगे तो माइनस से मल्टीप्लाई यानी कि प्लस हो जाएगा twenty one A B C vector, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारे किसकी इक्वल है, तो 54 के, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिला, देखो ये सब box of A B C लिखा हुआ है, तो हमारा ये वैल्यू क्या बन जाएगा यहाँ से 18 times box of A B C is equal to 54। तो यहाँ से बॉक्स ऑफ ए बी सी हमें क्या मिला, तो box of A B C is equal to हमें मिल रहा है थ्री, ठीक है। तो ये बॉक्स ऑफ ए बी सी हमारा थ्री, हमें चाहिए था बॉक्स ऑफ ए बी सी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो box of vector A B C का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा यहाँ से, तो box of A B C vector का होल स्क्वायर that is three का स्क्वायर यानी कि नाइन। तो हमारा आंसर है नाइन। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।